Hello hi everyone, welcome back to my channel DAAWAT. तो चलिए आज मैं आप लोगों के लिए स्पेशल दिवाली के लिए एक बहुत ही बढ़िया सी एकदम खस्ता और मुंह में जाते ही घुल जाने वाली ऐसी मिठाई लेकर आई हूँ। आज हम लोग बनाने वाले हैं एकदम परफेक्ट हलवाई स्टाइल चंद्रकला मिठाई। ये जो आज की चंद्रकला मिठाई है एकदम हलवाई स्टाइल परफेक्ट मेजरमेंट्स के साथ होने वाली है। इसके अंदर खोए का जो स्टफिंग है वो तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और ऊपर से ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता है। चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग मैदा ले लेंगे। तो एक कप मैदा मैंने यहाँ पर इस बाउल में डाल दिया है और इस मैदे में हम लोग यहाँ पर बस एक टीस्पून के करीब घी डाल देंगे। तो नॉर्मल ठंडा वाला घी है। इसके बाद चुटकी भर के करीब हमने इसमें नमक भी डाल दिया है। और ये जो आज की चंद्रकला मिठाई है ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता हो, इसीलिए हम लोग इसमें बस एक चुटकी भर के करीब बेकिंग पाउडर, यानी कि जो हम लोग केक बनाने के लिए यूज़ करते हैं ना, वो इसमें डाल देंगे। हलवाई तो इसमें अमोनिया पाउडर वगैरह यूज़ करते हैं, लेकिन आज हम लोग घर के लिए बना रहे हैं तो हम लोग इसमें बेकिंग पाउडर यूज़ करेंगे। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं, बस एक पिंच आपको डालना है और अच्छे से सारी चीज़ें मैदे में इस तरह से मिक्स करनी है। और घी का मोयन भी हमने यहाँ पर ठंडा ही डाला है, गर्म करने की या गर्म घी इसमें डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। चलिए थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर हम लोग इसका एक सख्त सा आटा या डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पर थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में ही पानी मिलाकर इस तरह से हम लोग स्मूथ सा, लेकिन पूरी जैसे पूरी के लिए हम लोग आटा लगाते हैं ना, उसी तरह से इसका टेक्सचर होना चाहिए। बहुत ज़्यादा ढीला सा या पतला सा आटा हमें नहीं बनाना है। चलिए अब हम लोग इसे 10 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देते हैं। तब तक हम लोग चंद्रकला मिठाई के लिए अंदर की जो स्टफिंग है खोए वाली वो तैयार करेंगे। तो यहाँ पर पैन में मैंने एक से डेढ़ चम्मच घी डाल दिया है। घी अच्छे से गर्म होने के बाद हम लोग इसमें सबसे पहले डाल देंगे ये बारीक वाली सूजी या जो फाइन बॉम्बे रवा होता है, चिरोटी रवा जिसे कहते हैं, वो हम लोग इसमें सिर्फ दो टीस्पून डाल देंगे। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में घी या रवा इसमें नहीं डालना है, क्योंकि आज की जो चंद्रकला मिठाई की स्टफिंग है बहुत ही ज़्यादा रिच है, क्योंकि ये सिर्फ खोए से बनती है। वैसे तो ट्रेडिशनल वे में ये खोए से ही बनाई जाती है, लेकिन अगर आप लोग खोए से नहीं बनाना चाहते तो आप लोग इसके अंदर कोकोनट का या सूजी और चीनी का भी जो अंदर का स्टफिंग है, जैसे हम लोग गुजिया या करंजी बनाने के लिए बनाते हैं, वो भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। सूजी दो मिनट के लिए हमने भून ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पर काजू बादाम और थोड़े से पिस्ता भी इस घी में रोस्ट कर लिए हैं। उसके बाद ड्राई फ्रूट्स रोस्ट होने के बाद हम लोग इसमें डेढ़ सौ ग्राम के करीब खोया या मावा डाल देंगे। जैसे कि मैंने शुरुआत में ही कहा है कि ये ट्रेडिशनल वे में खोए से ही बनाई जाती है अंदर की स्टफिंग, लेकिन अगर आप लोग यहाँ पर डेसिकेटेड कोकोनट, अंदर की स्टफिंग आप लोग अपने हिसाब से कुछ भी इसमें डाल सकते हैं जैसे आप लोगों को पसंद है। तो चलिए यहाँ पर खोया भी मैंने सात से आठ मिनट तक अच्छी तरह से घी में इस तरह से भून लिया है। देख सकते हैं खोए ने घी छोड़ना भी शुरू कर दिया है।
अब हमें क्या करना है, इसमें डाल देना है डेसिकेटेड कोकोनट। तो यहाँ पर मैंने आधा कप के करीब ये डेसिकेटेड कोकोनट या नारियल का बुरादा जो मार्केट में आसानी से मिल जाता है वो इसमें डाल दिया है आधा कप। यहाँ ये डेसिकेटेड कोकोनट डालने के बाद भी हमें इसे तीन से चार मिनट तक इसी तरह से अच्छे से पका लेना है। तो ये स्टफिंग बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है क्योंकि इसमें खोए का यूज़ हुआ है। तो इसी तरह से आप लोग इस दिवाली के मौके पर ज़रूर ये चंद्रकला मिठाई ट्राई कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया से बनती है और मार्केट में तो बहुत ही ज़्यादा महंगी मिलती है, लेकिन आप लोग इसे बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। चलिए गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है। तब तक हम लोग चंद्रकला के लिए जो हमने आटा तैयार करके रखा था ना, वो भी यहाँ पर सेट हो चुका है। अच्छे से इसे फिर से एक बार नीड कर लेंगे, गूंथ लेंगे। देखिएगा सॉफ्ट आटा हमारे यहाँ पर तैयार है। अब इसके छोटे-छोटे गुलाब जामुन के शेप के हमें बॉल्स तैयार करने हैं। तो यहाँ पर देखिएगा इसी तरह से सारा जो आटा है या मैदा है उसके हम लोग छोटे-छोटे यहाँ पर लोइयाँ तैयार कर लेंगे। अब चंद्रकला मिठाई बनाई कैसे जाती है, तो जो ट्रेडिशनल वे है, हलवाई भी यूज़ करते हैं, वो यहाँ पर ये जो हमने बॉल्स बनाए हैं इन्हें बेलते नहीं हैं, हाथ से ही इसे इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करते हुए चपटा बनाते हैं, जैसे पानी पूरी की पूरी होती है ना, उसी तरह से। तो चलिए हमारी खोए की जो स्टफिंग है वो भी अभी ठंडी हो चुकी है। तो ये ठंडे होने के बाद हम लोग इसमें पिसी हुई चीनी या पाउडर शुगर मिलाएंगे आधा कप। तो ठंडा होने के बाद ही मिलाना है, नहीं तो इसे अच्छे से थोड़ा सा मॉइस्चर छूट जाता है गर्म होने की वजह से। तो पूरा खोए का मिश्रण ठंडा होने के बाद हमने इसमें इलायची पाउडर और चीनी मिला दी है, अच्छे से मिक्स कर दिया है और उसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर हम लोग ये जो चंद्रकला के लिए दो पूरियाँ बनाई है ना, उसमें इसे स्टफ़ कर लेंगे। अच्छे से जो साइड्स है उसे क्लोज़ कर देंगे, बंद कर देंगे। अब ये चंद्रकला मिठाई की जो खासियत है, उसकी खूबसूरती है, वो है इसके साइड वाली डिज़ाइन में। तो ये किस तरह से बनानी है, आप लोगों को अंगूठे की हेल्प से इस तरह से हल्का सा पिंच करते हुए अंदर की तरफ इसे ढकल लेना है। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सी, एकदम नाजुक सी, बहुत ही खूबसूरत सी डिज़ाइन यहाँ पर तैयार हो जाती है। और इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप लोग नए हैं तो भी एक से दो या तीन से चार चंद्रकला बनाकर देखिएगा, अपने आप आप लोगों को ये जो डिज़ाइन है ये बनानी आ जाएगी। तो इसके बाद सबसे पहले तो ये चंद्रकला हमने हाथ से चपटी करके बनाई थी। अब हम लोग क्या करेंगे, बेलन से इसे थोड़ा सा बेल देंगे। जो पूरियाँ है छोटी-छोटी, इसके अंदर एक स्टफिंग का गोला भी भर देंगे और इसके बाद हम लोग फिर से ये डिज़ाइन यहाँ पर तैयार कर रहे हैं। देखिएगा अंगूठे की मदद से आपको पिंच करते हुए अंदर की तरफ इसे दबा देना है। बहुत ही आसान है इसे बनाना। मार्केट में इसके जो अलग-अलग मोल्ड्स है वो भी मिलते हैं, तो आप लोग उसका भी यूज़ कर सकते हैं। देखिएगा इसी तरह से मैंने दो चंद्रकला मिठाई और बाकी के भी सारी आटे की चंद्रकला मिठाई यहाँ पर तैयार करके ले ली है। देखिएगा अभी से ही ये कितनी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर ये जो चंद्रकला है इसे फ्राई करने के लिए तेल का टेम्परेचर भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसे हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी फ्राई नहीं किया जाता। देख सकते हैं यहाँ पर चंद्रकला डालने के बाद तेल में बिल्कुल भी हल्के हल्के यहाँ पर बबल्स आ रहे हैं, बिल्कुल भी ये ज़्यादा गर्म नहीं है। तो इसका मतलब है हमें नॉर्मल जो एकदम आप लोग अगर कहेंगे ना जैसे बालूशाही या समोसा कचौरी तलने के लिए या फ्राई करने के लिए जैसे ऑयल का टेम्परेचर एकदम लो रखना होता है शुरुआत में, यानी कि ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता बने इसीलिए इसका टेम्परेचर हाई नहीं किया जाता। लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इसे पूरे 12 से 15 मिनट तक हम, हम लोग फ्राई करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से खस्ता हो। अगर हम लोग इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये जल्दी से लाल हो जाएंगी। हमें लगेगा कि ये फ्राई हो चुकी है, लेकिन अंदर से इसका टेक्सचर एकदम फ्लेकी या जो खस्ता बनती है वैसे नहीं बनेगा। तो देखिएगा पूरे 12 से 15 मिनट तक मैंने इन्हें फ्राई कर लिया है और एकदम परफेक्ट कलर भी आया है, हल्का सा गोल्डन सुनहरा रंग इसे आया है। अब हम लोग इसे एक साइड में रख देते हैं और ये जो चंद्रकला मिठाई है अभी बनकर तैयार नहीं हुई है, अभी हमें इसे चाशनी में भी डालना है, तभी ये परफेक्ट तरीके से तैयार होगी। चलिए अब इसे साइड में रख देते हैं, तब तक बना लेते हैं चाशनी। तो यहाँ पर एक कप भर के मैंने चीनी ले ली है और इसमें हम लोग यहाँ पर डाल देंगे चाशनी बनाने के लिए आधा कप पानी। तो ये जो चाशनी बनेगी इसमें हमें सिर्फ चंद्रकला मिठाई को थोड़ा सा पाँच से सात मिनट के लिए डिप करना है, उसके बाद हमारी चंद्रकला मिठाई तैयार हो जाती है। तो चाशनी बनाने के लिए यहाँ पर हमें एक तार वाली वगैरह चाशनी नहीं चाहिए, हल्की सी चिपचिपी सी चाशनी चाहिए। एक तार वाले पहले की जो स्टेज होती है वहीं तक हमें चाशनी को पकाना होता है। तो देख लीजिएगा चाशनी में यहाँ पर चीनी जो है वो पूरी तरह से घुल चुकी है। एक या दो उबाल आने के बाद हम लोग यहाँ पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और चंद्रकला मिठाई बनाने के लिए हमारी चाशनी तैयार है या नहीं ये कैसे पता चलेगा, तो आप लोगों को क्या करना है, थोड़ी सी चाशनी इस तरह से स्पैचुला के ऊपर लेकर उसे उंगलियों के बीच में इस तरह से चेक करना है। हल्का सा ऑयल के जैसा टेक्सचर हमें यहाँ पर फील होगा, इसमें तार वगैरह बिल्कुल भी नहीं छूटेगा क्योंकि एक तार वाली चाशनी हमें यहाँ पर चाहिए ही नहीं। तो देखिएगा हल्की सी चिपचिपी सी यहाँ पर ये ऑयल की कंसिस्टेंसी जैसी चाशनी यहाँ पर तैयार हुई है। गैस का फ्लेम कर देंगे बंद। अभी सबसे लास्ट में हम लोग इसमें कार्डमम या इलायची का पाउडर भी डाल देंगे आधा चम्मच। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे और जो गर्मा गर्म तली हुई या फ्राई की हुई चंद्रकला मिठाई है अब हमें इसे इसमें डिप करना है। यहाँ पर चंद्रकला मिठाई डालते समय ये जो हमारी चाशनी है ये गर्म होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि तभी अच्छे से ये इसके अंदर चली जाएगी और हमारी एकदम खस्ता और चाशनी की वजह से थोड़ी सी जूसी बनी हुई है जो चंद्रकला मिठाई है, खाने के बाद बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो दोनों साइड से मैंने पाँच से सात मिनट तक अच्छी तरह से चाशनी में इसे डिप कर लिया है, प्लेट में निकाल लिया है। अब हमारी ये जो चंद्रकला मिठाई है सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। एक प्लेट में इसे निकाल लिया है। गार्निशिंग के लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स यानी कि पिस्ता भी हमने इसके ऊपर लगा दिए हैं। तो हमारी ये चंद्रकला मिठाई एकदम परफेक्ट हलवाई स्टाइल घर पर ही बिल्कुल तैयार है। तो आप लोग भी इस तरह से ये चंद्रकला मिठाई Diwali special recipes में ज़रूर इसका नाम भी ऐड कर दीजिएगा, ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। और एक चंद्रकला जो है इसे मैं आप लोगों को तोड़ कर भी दिखाती हूँ, यानी कि तभी आप लोगों को पता चलेगा कि इसका टेक्सचर कितना ज़्यादा खस्ता आता है और अंदर की स्टफिंग तो बहुत ही बढ़िया है। तो ज़रूर रेसिपी को ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आज का वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना भी प्लीज़ मत भूलिएगा। चलिए गाइस, मिलते हैं इसी तरह से एक नई से वीडियो के साथ या कोई और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.